नमस्ते दोस्तों, बाजरी का खिचड़ा कैसे कूटते हैं वो मैं आज आपको बताती हूँ। ये देखिए मैंने बाजरी ले ली है। अच्छे से इसको झटक फटक के साफ़ कर लें बढ़िया से। कोई कीड़ा ना हो, कोई सड़ा हुआ ना हो, पत्थर ना हो, ये सब अच्छे से चेक करके और उसके बाद में हमें इसको एक बर्तन में लेना है और इसे अच्छी तरह से दो तीन पानी से वॉश कर लेना है। इससे जो मिट्टी डस्ट होती है वो निकल आती है, कचरा होता है वो भी ऊपर आ जाता है। अब जैसे ये इसके ऊपर आप देख रहे हैं अभी ये कचरा सा दिख रहा है, दरअसल ये बाजरी के दाने ही हैं, लेकिन जो ख़राब है या जो अच्छे से पके हुए नहीं है वो दाने हैं, इसे हम अलग कर लेंगे। अलग करने के बाद मैं पानी निकाल दिया है पूरा और अब इसे मैं एक से डेढ़ घंटे के लिए ढक के छोड़ दूँगी। पानी हमें पूरा निकाल लेना है, बस दाने भीगे हुए हो। एक डेढ़ घंटे के बाद में देखिए दाना नरम पड़ गया है अच्छे से। अब मैं इसको कूटूँगी। ये मैंने हमामदस्ता लिया है यहाँ पे, जो देसी तरीका है, मेरी नानी और मेरी मम्मी जो करती थी वही वाला तरीका मैं आपको अभी बता रही हूँ। इसमें से आधी से ज़्यादा बाजरी मैं ले लेती हूँ, मामदस्ते के अंदर डाल के और इसे मैं हाथों से कूटूँगी, जिसको खींच छड़ना बोलते हैं हमारे यहाँ पे। तो इस तरह से खींच को छड़ा जाता है। खींच छड़ते समय हमें हाथों को बहुत लाइट रखना होता है और इसे हल्के हल्के हाथों से ही दबाव देके इसको कूटना होता है। इसमें समय बहुत लगता है दोस्तों, इसलिए मैं बैठ गई हूँ एक जगह पे और ये करके दिखा रही हूँ आपको। देखिए हल्के हल्के छिलके इसके निकल गए हैं। अभी हम इसे थोड़ी देर और कूटेंगे। ये अक्षय तृतीया पे बनता है तो कहते हैं अक्षय धान खाना चाहिए, मतलब कि साबुत धान होना चाहिए, जिसको कूटना भी है लेकिन उसके दाने टूटने नहीं चाहिए। तो ये तो बहुत टफ काम है, हम तो दाने तोड़ ही देते हैं अक्सर कूटने में। अब देखिए ये तैयार हो गया है। देखिए इस तरीके से आप देख रहे हैं इसके फाइबर जो है, छिलके जो है वो अलग हो गए हैं और बिल्कुल इसी तरीके से हमें इसे करना है। तो मामदस्ते में तो ये इसी तरीके से होता है, जिसमें थोड़े थोड़े दाने भी दिखते हैं। अब मैं इसको एक बर्तन में खाली कर लेती हूँ। थोड़ा सा हाथ फैला लेंगे ताकि इसमें हवा लगे और पानी का मॉइस्चर का हिस्सा जो है वो सूख जाए। इसी तरीके से जो बाकी बचा हुआ खिचड़ा बाजरा है उसको मैं इसको मिक्सी के अंदर आपको करके दिखाती हूँ। ये थोड़ा आसान भी रहता है और हर कोई के पास में मामदस्ता आजकल घर में रहता भी नहीं है। तो इस तरीके से इसे भी मैं इसमें डाल लूँगी, इसे उल्टा चलाऊँगी इस तरीके से जैसे, और इसको ज़्यादा नहीं पाँच सात बार चलाएंगे तो ये तैयार हो जाता है। बहुत आसान है, फटाफट हो जाता है। देखिए इसमें आप बाजरा ना भी भिगोएंगे तो भी चलेगा। ये देखिए ये हाथ से किया हुआ है और दूसरा जो है वो मिक्सी में किया हुआ है। तो इसको हम मिक्स कर लेंगे। मैं तो मिक्स कर लूँगी इसको, आप चाहें तो अलग-अलग भी रख सकते हैं। और इसको दिन भर के लिए हम हवा लगा देंगे और फिर हमारा खिचड़ा कूटा हुआ तैयार हो जाएगा।
दोस्तों, ये बाजरा जो है, एक दिन पूरा मैंने इसको फैला के रखा था, हवा लगा दिया था और अब मैंने इसे एक डब्बे में भर के रख दिया है। तो ये बाजरे का खिचड़ा कूटा हुआ तैयार है। इसे हम एयर टाइट डब्बे में रख सकते हैं, इसको फ्रिज में रखिए तो ये आपके ख़राब नहीं होता है। जब आपकी इच्छा हो आप इसे बना के खा सकते हैं। तो जुड़े रहिए, इसके खिचड़ा बनाने की रेसिपी भी मैं आपके साथ में जल्दी शेयर करने वाली हूँ। Thank you so much.